Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy. देखिए 6 दिसंबर 2021 को रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन भारत की यात्रा पर आए थे। हालाँकि उनकी बहुत संक्षिप्त यात्रा थी, बहुत छोटी यात्रा थी, लेकिन जितने भी भारत ने रूस के साथ समझौते किए वो भविष्य को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसके साथ ही जो भी रक्षा क्षेत्र में समझौते किए गए वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, इसमें टू प्लस टू वार्ता भी हुई है और इसमें जो India Russia two plus two जो वार्ता थी और उसमें ए के दो सौ तीन जो डील थी राइफल्स की वो सक्सेसफुल रही। भारत और रूस के बीच सैन्य तकनीक को लेकर समझौते हो गए। इस समझौते के दोनों ही, इस समझौते के तहत दोनों ही देश 2021 से 31 तक यानी कि एक दशक तक सैन्य स्तर पर तकनीक का आदान प्रदान करते रहेंगे। भारत और रूस के बीच टू प्लस टू जो वार्ता हुई उसमें भी अहम समझौते हुए हैं। भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रूसी रक्षा मंत्री जनरल सर्गेई शोइगु के साथ रक्षा सहयोग पर उपयोगी द्विपक्षीय चर्चा की है और भारत रूस के साथ अपने रणनीतिक समझौते को विशेष महत्व देता है। देखिए, राजनाथ सिंह ने यह भी कहा कि भारत जो रूस के साथ अपने घनिष्ठ घनिष्ठ संबंधों को आगे और बढ़ाना चाहता है और हमें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में ये समझौते और भी बढ़ेंगे, शांति, सौहार्द और स्थायित्व होगा इसमें। भारत और रूस कई समझौते, कॉन्ट्रैक्ट, प्रोटोकॉल पर भी सहमत हुए हैं। इस बारे में रक्षा मंत्री ने ट्वीट भी किया था। देखिए, नई दिल्ली में दोनों देशों के बीच जो ए के दो सौ तीन राइफल की डील हुई है उस पर निर्माण अब भारत में होगा और ये जो पुरानी सॉन्स राइफल्स थी उसकी जगह लेगी, जो कि लंबे अरसे से भारत के हथियारों के लिए ज़रूरत बनी हुई थी। तो अब ये देखते हैं कि इसमें जो पॉइंट्स लिखे गए हैं वो देख लेते हैं हम कि जो इंडिया रसिया डील है 2021, उसमें सेना को इस समय राइफल्स की ज़रूरत भी है। इस डील के होने के बाद भारत में अब छः लाख इकहत्तर हज़ार से ज़्यादा के ए के दो सौ तीन राइफल्स का निर्माण हो सकेगा। ए के दो सौ तीन राइफल का निर्माण यूपी के अमेठी में किया जाएगा और यूपी के अमेठी में होगा। ऐसे में सेना ने अमेरिका से बहत्तर हज़ार जो और राइफल्स खरीदी हैं उस पर भी, उसको भी ऑर्डर दे दिया गया है। तो एक कहीं ना कहीं एक समझ सकते हैं कि सेना की शक्ति को बढ़ाने की इसमें कवायद चल रही है। देखिए, टू प्लस टू ये जो वार्ता हुई है वो भारत और रूस की पहली आधिकारिक टू प्लस टू वार्ता थी। देखिए, टू प्लस टू वार्ता से मतलब है जब एक देश दूसरे देश के रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री के साथ जब वार्ता होती है, दो मंत्री एक साथ वार्ता करते हैं दोनों देशों के, तो उसे टू प्लस टू वार्ता बोला जाता है। इसमें भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और रशिया के जो उनके समकक्ष हैं सर्गेई शोइगु, इन्होंने 203 राइफल्स को लेकर एक समझौता किया है जिसका निर्माण अमेठी यूपी में होगा।
इस डील में, इस डील के तहत डिफेंस में जो मिनिस्ट्री है और उसके साथ ही राष्ट्रीय जो भी सुरक्षा से संबंधित मुद्दे थे उस पर भी चर्चा की गई है। प्रेसिडेंट जो रूस के हैं व्लादिमीर पुतिन, वो इंडिया पर, इंडिया आए थे। एक तरीके से कह सकते हैं कि वार्षिक बैठक थी, वार्षिक बात थी दोनों देशों के बीच, क्योंकि पिछले कई वर्षों से भारत और रूस लगातार साल में कम से कम एक बार तो बात करता ही करता है। दस एग्रीमेंट हुए हैं और इसमें बातचीत हुई है दोनों देशों के नेताओं के बीच, और ये एग्रीमेंट जो है area of culture, space, science और टेक्नोलॉजी, डिफेंस, इन सभी क्षेत्रों में ये समझौते किए गए हैं। अगर हम बात करें कि जो डिफेंस डील हुई है वो सबसे महत्वपूर्ण इसमें मानी जा रही है, जिससे कि जो चाइना की टेक्नोलॉजी है, चाइना की जो शक्ति है, हथियारों की शक्ति है, उसको कहीं ना कहीं चुनौती देने के लिए भारत ये सब आधिकारिक डीलें कर रहा है। अब इस डील के तहत छः लाख ए के दो सौ तीन Assault Rifles का निर्माण होगा, जिनकी लागत आएगी पाँच हजार करोड़ रुपए। इसके तहत और भी जो इस जो कवायद चल रही थी इसकी मैन्युफैक्चरिंग की, वो 2019 से चल रही थी। ये एग्रीमेंट होना ज़रूरी भी था, प्रोटोकॉल के तहत हुआ है। इसमें डिफेंस मिनिस्टर ने और भारत के डिफेंस मिनिस्टर के साइन हुए हैं। जो डील आपको बताया गया कि 2031 तक इसमें सैन्य तकनीकों का आदान प्रदान किया जाएगा। इसके बाद डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने एक तरीके से मीटिंग की और कई महत्वपूर्ण पार्टनरशिप की है दोनों देशों के बीच, जो कि आने वाले समय में दोनों देशों के लिए काफ़ी सहयोगात्मक एक भविष्य निर्धारित करेंगे। और जिस तरीके से रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने प्रधानमंत्री मोदी को रूस आने का न्योता दिया है, उसे भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वीकारा है। और अगर हम हिंद प्रशांत क्षेत्र में देखें तो हिंद प्रशांत क्षेत्र में जिस तरीके से चीन की ताकत बढ़ रही है, उसको भी चुनौती देने के लिए भारत को अन्य देशों के साथ, यानी कि रूस जैसे देशों के साथ आना जरूरी भी था और राजनीति की मांग भी है। अगर हम बात करें जिस जब से अमेरिका और भारत की नज़दीकियां बढ़ी हैं, कहीं ना कहीं उसी समय चाइना और रसिया की भी नज़दीकियां बढ़ी हैं। हालांकि इंडिया और रूस हमेशा दोनों देशों में संबंध अच्छे रहे हैं, लेकिन जो डील हो रही है अमेरिका के साथ भारत की सैन्य डीलें हो रही थी, उसको देखते हुए रूस कहीं ना कहीं अपने आप को और अधिक एशिया में वर्चस्व आप कह सकते हैं स्थापित करना चाहता था, तो इसलिए उसने चाइना का रुख किया। देखिए, रूस का जो ये बर्ताव था वो इस तरीके से देखने को मिलता है जब उन्होंने अफगानिस्तान में कहीं ना कहीं तालिबानी सरकार को मान्यता दी, क्योंकि चीन ने भी मान्यता दे रखी है अफगानिस्तान सरकार, अफगानिस्तान में जो तालिबान की सरकार है, उसके बाद से ये कयास लगाए जा रहे थे कि कहीं ना कहीं भारत और रूस की जो नज़दीकियां हैं वो अब डिस्टर्ब हो रही हैं। लेकिन ये जो आधिकारिक यात्रा हुई है रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की, तो उनसे इन सब बातों पर तो कम से कम विराम लग गया है। तो ये आज का वीडियो था। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। शॉर्ट वीडियो था, कुछ जो पॉइंट्स डिस्कस करने लायक थे वो डिस्कस किए गए हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।